दिल्ली की हवा में प्रदूशन का स्तर आज भी बहुत खतरनाक स्तर पर पहुँच चुका है दिल्ली में आज की एर कॉलिटी इंडेक्स 466 दर्च किया गया है और इसमें कल के 466 के मुकाबले थोड़ा सुदार हुआ है लेकिन ये अब भी बहुत खतरनाक श्रेणी में है यानि इतनी दूशित हवा में बहार निकलना बहुत खतरनाक साबित हो सकता है दिल्ली में बढ़ते प्रदूशन को देखते वे केंद्री प्रदूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक गाइडलाइन भी जारी की है जिसमें लोगों से बहार नहीं निकलने के लिए कहा गया है और लोगों से कहा हैं कि आप आउटडर एक्टिवेटी कम करें और घर पर रहें हवा इतनी घातक है कि दिल्ली के अस्पतालों में OPD मरिजों की संख्या 25% तक बढ़ गई है करीब 15 दिनों से दिल्ली का यही हाल है और पिछले दो दिनों में हालत और जादा बिगड़ गई है हाला कि कल के 486 के मुकाबले आज येर क्वालिटी इंडेक्स 466 तक है लेकिन पिछले 15 दिन में जो आकड़े हैं वो दिल्ली की जहरेली होती हवा के हालात को कुछ इतने गंफीर स्तर पर लेकर गई है जिससे लोगों के लिए सुबा सुबा बाहर निकलना मुश्किल होता जा रहा है एक तरफ का हुरा और दूसी तरफ जहरेली हवा पॉलिशन कंट्रोल के लिए जो स्मॉक टावर लगाए गए हैं वो किसी भी तरह से काम नहीं आ रहे हैं पूरी तरह से वो फेल साबित हुए हैं दिल्ली के अंदर